कुछ साल पहले हमारे देश के महान शास्त्रद्न और भारत के पुर्वराष्ट्रपती अब्दूल कलामसर ने एक सपना देखा था कि हमारा भारत देश 2022 तक महासत्ता बनाना है आज 2019 साल शुरू है मुझे नहीं पता कि तीन साल में हम महासत्ता बन सकेंगे या नहीं लेकिन देश में बारबार होने वाले चुनाव उनकी वज़े से बरबाद होने वाले समय पैसे और निर्मान होने वाली अस्तिर्ता की वज़े से हमारे देश को महासत्ता बनने में बड़ी रुकावट है जिसको चाहे तो हम दूर कर सकते हैं एक देश एक चुनाव संकलपणा की माध्रम से नमस्ते मैं प्रद्या भगट छात्र संसद मैं युवाउं का प्रतिनिदीत्व करते हुए अपनी बात रख रही हूँ 2009 के लोकसबा चुनाव में चुनाय योगद्वारा खर्च हुई रकम थी 1700 करोड 2014 के लोकसबा चुनाव में वही खर्च था 4000 करोड अनुमान है कि इस बार के चुनाव में यही खर्च बढ़कर 7000 करोड से जादा हो सकता है एस सबी लोकसबा चुनाव के खर्च के आकड़े हैं बाकि हमारे देश में विधान सबा चुनाव और कही तरह के चुनाव होते हैं जिसमें होने वाला सरकारी खर्च लोकसबा चुनाव से कई गुना जादा होगा अगर एस सबी चुनाव एक साथ हो जाए तो हमारे देश के कई हजार करोड रुपे बच जाएंगे हमारे देश में जब विधान सबा चुनाव होते हैं तब देश के बहुत से केंद्रिय मंत्रिगन यहाँ तक की प्रधान मंत्री तक सब नेता अपनी अपनी पार्टी के लिए चुनावी रैलियों में जाते हैं जबकि उनने पात साल देश के लोगों की समस्याई सुल जाने के लिए चुना गया होता है हर साल यह विदान सबा चुनाव होते हैं और हर साल यह मंत्रिगन अपना यही समय रैलियों में गवा देते हैं अगर एक देश एक चुनाव संकल्पना साकार हो जाए तो बाकी चुनावों के कारेक्रम विपरीत हो जाएंगे हमारा देश कई हजार करोर रुपेन सोई बच जाएगा और पात सालों में एक ही बार चुनावी रैलियों के लिए जाना पड़ेगा यह एक बहुत बड़ा फाइदा हमारे भारत देश के लिए होगा ना रुखेगा अचार सहीता की वज़े से विकास और ना वो जाएगा प्रशाष के व्यवस्ता के उपर बस इस पूरी संकलपना में मुझे एक दिकत दिक रही है अगर किसी लोकसबा या किसी विधानसबा में कम संक्याबल होने की वज़े से कोई सरकार समय से पहले गिर जाती है या खारीज हो जाती है तो ऐसे समय में क्या किया जाए क्योंकि अगर उस खारीज हुई विधानसबा या पंचायत का चुनाव फिर से किया जाए तो देश के बाखी चुनावं के कारेक्रम के विप्रीत हो जाएगा अगर इस विशे पर हमारे सविदान में कोई हल बनाय जाए और हमारे काईदे मंडल की ओर से कोई अच्छा निसका निकाला जाए तो बाकी सब काम आसाल हो जाएंगे हमारे देश का बहुत सारा पैसा बर्च सकेगा प्रशाष के व्यवस्ता पर हर बार आने वाला प्रेशर भी भारी मात्रा में कम हो जाएगा और हम गर्व से कह सकेंगे हम होंगे काम्याब हम होंगे काम्याब एक दिन मन में है विश्वास पूरा है विश्वास हम होंगे काम्याब एक दिन हम होंगे कामयाब एक दी जाए जाए महाराश्टरा जाए शूराए